बैंक निफ्टी के डेली एनालिसिस में आपका स्वागत है। आज मार्केट ने अपना क्लोज दिया है 46,617 पे, जो कल के क्लोज से सिर्फ और सिर्फ 18 पॉइंट नीचे आके मार्केट ने अपना क्लोज दिया है। आज मार्केट ने अपनी पूरी कोशिश के बावजूद भी इस ट्रेंड लाइन को तोड़ नहीं पाया, जो कल भी मार्केट विफल रहा, आज भी मार्केट विफल रहा। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात कुछ और ही है। सिर्फ बात इतनी नहीं कि मार्केट ने आज इस ट्रेंड लाइन को आ, तोड़ नहीं पाया, बात यह भी है कि मार्केट में हमको इस जगह पे, इस पोजीशन पे 46,000 पे पुट राइटर्स की जो संख्या है, या मैं इस तरह बात करूं तो यहाँ पे जोर काफी लगाया जा रहा है। कुल मिला के अगर जोर ज्यादा, अगर रेजिस्टेंस के नीचे से अगर जोर ज्यादा लगता है तो यहाँ पे संभावनाएं बढ़ जाएगी कि मार्केट में आपको कुछ वक्त इस रेजिस्टेंस के पास मार्केट दिख सकता है। जब तक मार्केट में दो दिन रेड कैंडल क्लोज ना दे, दो दिन बहुत ज्यादा जरूरी है रेजिस्टेंस के पास। जब तक मार्केट दो दिन यहाँ पे रेड कैंडल नहीं बनेगा डे टाइम फ्रेम पे, तब तक मार्केट में बड़ी गिरावट नहीं आएगी। अदरवाइज दूसरा तरीका क्या होगा कि मार्केट अगर यहाँ पे कुछ दिन ठहर गया, पॉसिबिलिटी है कि मार्केट इस बार इस ट्रेंड लाइन को तोड़ के ऊपर निकल जाए। अगर ये तोड़ के एक दिन भी ऊपर निकलता है तो याद रखिएगा मार्केट में तुरंत बाइंग चलाएगा। अभी भी मार्केट ऐसी स्थिति में है, अगर मार्केट कल, कल के दिन अगर मार्केट गैप अप भी खुलता है, देखिए बहुत बड़ा फर्क नहीं है। मार्केट अगर सिर्फ 200 पॉइंट भी मार्केट अगर गैप अप खुलता है तो मार्केट में बाइंग आने की संभावना ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि मार्केट बाय डिफॉल्ट तुरंत इस ट्रेंड लाइन के ऊपर चला जाएगा। इस ट्रेंड लाइन के ऊपर जाने का मतलब ही है बायर्स के हाथ में मार्केट चले जाना। तो ये जो पिछले सात तारीख से जो आप गिरावट देख रहे हैं, छह तारीख तक तो मार्केट चढ़ा था, फिर सात तारीख से लगातार ये स्ट्रॉन्ग स्टिफ हमने जो देखा है ये पूरी तरीके से खत्म हो जाएगा अगर एक दिन में मार्केट यहाँ पे गैप ओपन होता है। संभावना आज भी थी, क्योंकि आज भी मार्केट देखिए, कल का अगर मार्केट देखेंगे तो मार्केट बिल्कुल, शुक्रवार का मार्केट कैसा था, ट्रेंड लाइन के बिल्कुल पास में आके बंद हुआ। आज का मार्केट भी लगभग वही है, सिर्फ अठारह पॉइंट नीचे। मतलब यह है कि मार्केट बहुत अच्छी जगह पे, मतलब मार्केट नाजुक जगह पे ज्यादा है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो सबसे ज्यादा अगर कोई काम आता है, कोई भी स्ट्रेटेजी, आप कई दिन में कोई भी स्ट्रेटेजी इस्तेमाल कर लीजिए, सबसे अच्छा यहाँ पे हेजिंग स्ट्रेटेजी होता है। उसका मैं कारण आपको बताता हूँ। देखिए, एक तो मार्केट इस जगह पे जब आया था, मार्केट में दो दिन के अंदर मार्केट बहुत अच्छा खासा ऊपर चला गया। यहाँ पे भी जब आया था मार्केट, मार्केट दो दिन के अंदर ऊपर चला गया। यहाँ पे भी अगर आप हेजिंग किए होते तो भी मार्केट यहाँ से बहुत अच्छा खासा अभी या तो ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा, रहेगा नहीं एक जगह पे। इस बात का तो आ, संभावना ज्यादा है कि एक जगह पे नहीं रहेगा। खैर, तो मार्केट में कुल मिला के हमने जो देखा है कि मार्केट में स्ट्रॉन्ग हमने यहाँ पे सपोर्ट देखा है। आज बिल्कुल मार्केट ठहरा है, छियालीस हजार जैसे ही मार्केट आज पहुंचा, मार्केट तुरंत, आज तो सबको यही लग रहा था कि मार्केट में बड़ी गिरावट आएगी, बड़ी गिरावट आएगी, लेकिन कहीं ना कहीं मैंने आपको कल ये कहा भी था कि छियालीस हजार के पास से मार्केट जब गुजरेगा तो एक बार यहाँ पे बायर्स कोशिश जरूर करेगा कि मार्केट को यहाँ से ऊपर उठा दे, और मार्केट ने फाइनली आज वही किया। देखेंगे दिन भर में शुरुआत में तो मार्केट अच्छा खासा थोड़ा सा बुलिश था और फिर मार्केट में गिरावट आया, हमने वो भी देखा, मार्केट छियालीस हजार तक आया और उसके बाद मार्केट ने जो 700 पॉइंट का जो रैली दिया, छियालीस हजार जैसे ही पहुंचा, फिर मार्केट ने बहुत जबरदस्त एक रैली दिया। इस रैली के आधार पे आप ये जरूर कह सकते, देखिए रैली का मतलब सिर्फ ये नहीं होगा कि मार्केट में बहुत स्ट्रांग बाइंग आ जाएगी। रैली सिर्फ इसलिए आया क्योंकि मार्केट में मार्केट 46,000 के पास से गुजरा, जैसे गिरावट आई बायर्स उठा के ऊपर लेके गए, लेकिन इस ट्रेंड लाइन को तोड़ नहीं पाया किसी कारण से। आज यहाँ पे रुका भी था, आप अगर देखेंगे तो एक डेढ़ एक बजे के बाद से मार्केट, 12 बजे के बाद से मार्केट में हमने यहाँ पे बाइंग देखना शुरू हुआ, अच्छा खासा मार्केट मोमेंटम में था, कंसोलिडेट भी किया, फिर मार्केट बीच में एक बार 480 के पास भी आया था, मार्केट बंद होने से कुछ समय पहले 480 के पास भी आया, दोबारा फिर मार्केट बुलिश होके ही बंद हुआ है। बुलिश भी कौन सा, 46,500 के ऊपर जाके बंद हुआ है। एक बार तो ये उम्मीद लग रहा था कि 46,500 के नीचे जब मार्केट ट्रेड कर रहा था, 480 पे चला आया था, तो ऐसा लग रहा था कि मार्केट में और गिरावट अब, अब हम देख सकते हैं, लेकिन बायर्स दोनों जगह एक्टिव थे आज। इस, ये छोटी सी बात नहीं है, इस बात को आप छोटे हल्के में मत लीजिएगा। देखिए अब जब तक एक बात तो साफ हो गया है, बड़ी गिरावट अब सिर्फ और सिर्फ छियालीस हजार के नीचे आएगा। उसका मेन कारण क्या है? उसका मेन कारण एक तो मार्केट छियालीस हजार से बुलिश हो गया, दोबारा जब मार्केट 700 के बाद जब दोबारा नीचे आया 500 के पास, मार्केट फिर से वहां से बुलिश हो गया। तो कुल मिला के बायर्स का यहाँ पे हमने, हमको संख्या ज्यादा दिख रहा है, मतलब कंसोलिडेशन का मामला सामने आ रहा है। एक तो देखिए सात सौ, साढ़े सात सौ पे छियालीस, forty six thousand seven fifty के आसपास सबसे ज्यादा अभी सेलर्स मौजूद है, और मार्केट फिलहाल कहाँ पे है, 46,500 के ऊपर है। तो कुल मिला के ये जो दो नंबर है ना, ये 250 पॉइंट, ये 250 पॉइंट के अंदर मार्केट कंसोलिडेट आज लगभग लगभग आधा टर्म तो मार्केट, सेकंड टर्म तो मार्केट ने पूरी तरीके से इसी के बीच में गुजार दिया। यही मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जब तक आप बायर्स और सेलर्स के बीच के अंतर को नहीं समझेंगे, आप अगर ट्रेड ले भी लेते हैं आपका प्रीमियम डीके होना तय है।
इसलिए ऐसे जगह पे बेहतर होगा कि आपका जो टारगेट है वो छोटा होना चाहिए। हाँ, टारगेट बड़ा कब होगा? टारगेट बड़ा तभी होगा जब दो रेड कैंडल हमको यहाँ पे दिखेगा, तभी हमारा टारगेट बड़ा हो सकता है। अभी हम थोड़ा सा हमारे ऑप्शन चेन देखिए, मार्केट आज बंद हुआ है लगभग 46,575 के आसपास पर। मार्केट में सबसे ज्यादा कॉल राइटर इस लेवल से शुरू हो रहा है छियालीस हजार सात सौ, यहाँ पे भी ज्यादा, यहाँ पे उतना भी ज्यादा नहीं है, लेकिन सबसे ज्यादा अगर हमको दो तीन गुना ज्यादा देखना है तो छियालीस हजार आठ सौ, जो कि मार्केट लगभग लगभग वहां तक जाते जाते रहेगा, क्योंकि वहां से क्रॉस करना इतना आसान नहीं था। और उसके नीचे और जितना हम आगे बढ़ते रहेंगे हमारे यहाँ पे कॉल राइटर धीरे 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 बढ़ते ही जा रहा है। कुल मिला के फिलहाल मार्केट में 47,000 तक तो बिल्कुल निश्चिंत रहिएगा कि मार्केट में कॉल राइटर ज्यादा है, लेकिन थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर हम जाएंगे तो मार्केट ने जिस वक्त से, याद रखिएगा, जिस वक्त से 46,000 के लेवल को टच करके ऊपर जाना शुरू हुआ तो यहाँ पे पुट राइटर्स की संख्या लगातार लगातार एकदम लेयर के ऊपर लेयर बढ़ता गया है। सिर्फ इसको अगर छोड़ देंगे तो 46,400 को छोड़ देंगे तो यहाँ पे 46,000, 46,100, 46,200, 46,300, ये चारों लेवल पे, ये चारों पॉइंट पे यहाँ पे पुट राइटर्स बहुत अच्छा खासा आज जमा हो गया। यही कारण था कि मार्केट में जब मार्केट खत्म होने से पहले जब मार्केट 46,480 तक पहुंचा, वहां से मार्केट को एक अपर दोबारा मूव मिला। कारण यही था कि यहाँ पे सबसे ज्यादा पुट राइटिंग होके है। अब बात यह आएगी कि कल के दिन मार्केट कहाँ खुलता है। देखिए मार्केट अगर फिर से यहाँ पे हम तो ये देख ही रहे कि 46,400 पे हमको सबसे ज्यादा या 46,500 पे यहाँ पे दोनों ही समान समान दिख रहा है। समान समान का अर्थ है कि ये ब्रेकेबल है, इसको आप समझ लीजिएगा कि मार्केट जहां पे भी बंद हुआ है कल अगर इसी जगह से फ्लैट भी अगर खुलेगा तो ये दोनों जगह ब्रेकेबल है, तो सीधा सीधा मार्केट फिर कहां तक जा सकता है। ये भी शुरुआत की दिन की शुरुआत की बात हो रही है, तो मार्केट सीधा सीधा 46,350 तक जा सकता है अगर गिरावट आती है तो। अदरवाइज मार्केट तो फिर ऊपर जाने के लिए ज्यादा तैयार रहेगा। ये मत सोचिएगा कि कल 46,500 पे ये तो बाय डिफॉल्ट रेजिस्टेंस होता है या सपोर्ट होता है, ऐसा कल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पे हम मैंने आपको पहले कह दिया है, यहाँ पे 46,500, 46,400, यहाँ पे call writer put writer almost almost same है। यहाँ पे दोनों में से किसी की इतनी ताकत नहीं है एक दूसरे को कोई भी रोक पाए। ये छोटी सी बात है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। हाँ, 46,800 के पास मार्केट जाएगा तब एक चांस बहुत अच्छा सामने उभर के आएगा कि हाँ मार्केट में वहां से एक सेलिंग आ सकता है। लेकिन अब सेलिंग के साथ साथ 46,800 के पास से तो एक बहुत स्ट्रॉन्ग ट्रेंड लाइन भी गुजर रहा है। अभी मैं आपको 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे वो ट्रेंड लाइन भी दिखाऊंगा तो आपको चीजें और बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा। चलिए मैं आपको सीधा 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेकर चलता हूँ, वहां पे उस ट्रेंड लाइन को दिखाता हूँ जो आपको बहुत आसानी से ये बता देगा कि कल आपको मार्केट में किस तरीके से काम करना है। आइए चलते हैं।
यहाँ पे मैंने दो ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया है, इसको ध्यान से आप देखिएगा। सबसे पहले इस ट्रेंड लाइन को ध्यान से देखिए, ये जो ट्रेंड लाइन ये लगभग 6 तारीख से बनता हुआ नीचे की ओर आ रहा है। इसको अगर मैं आपको पहले से अगर दिखाना शुरू करूं तो देखिए ये 6 तारीख का है, यहाँ से मार्केट ऊपर गया, फिर गिरा, फिर आपको याद होगा 12 तारीख को बड़ा सा बिना कारण मार्केट में एक चढ़ाई आया, फिर गिरावट आया, वो इसी ट्रेंड लाइन को छू के वापस मार्केट ऊपर गया। फिर क्या होता है, फिर मार्केट दोबारा यहाँ से प्राइस एक्शन के साथ मार्केट नीचे आता, दोबारा इसी ट्रेंड लाइन को छूता है और यहाँ पे वापस आता है, फिर कंसोलिडेट करता है। अब कंसोलिडेशन के बाद 14 तारीख को ये एक और ट्रेंड लाइन है, ये वही ट्रेंड लाइन है जिसके नीचे अब मार्केट डे टाइम फ्रेम पे मैं आपको सबसे शुरुआत में दिखा रहा था। इस ट्रेंड लाइन को आप हल्के में मत लीजिएगा, उसका कारण भी मैं आपको बता देता हूं। इस ट्रेंड लाइन को अब देखिए, ये मार्केट 28 तारीख के बाद जो मार्केट बुलिश हुआ था, आपको याद होगा 1 मार्च 29 तारीख के बाद इसी ट्रेंड लाइन की वजह से मार्केट बुलिश हुआ था। अब फाइनली जाके क्या हुआ, 15 तारीख को इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन मिला है। अब मार्केट क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। और आज का अगर आप डेटा देखेंगे तो मार्केट में क्या हुआ, अब ध्यान से देखिए। मार्केट शुरू हुआ 15 तारीख को कंसोलिडेट किया, इसी के अंदर रहा। 18 तारीख को शुरू हुआ, मार्केट में हमने गिरावट देखा, ये 6 तारीख वाला ट्रेंड लाइन के पास गया, मार्केट यहाँ से बुलिश हो गया, सीधा ये बड़े ट्रेंड लाइन के पास आया। अब मार्केट यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, तो यहाँ पे पॉसिबिलिटीज क्या है? सबसे पहले पॉसिबिलिटीज मार्केट यही करेगा जो 15 तारीख को किया था, यही से मार्केट जैसे कंसोलिडेट करने का मार्केट नीचे आया था, दोबारा यही पे कंसोलिडेट करा। यहाँ पे दो सिनेरियो उत्पन्न हो रहा है। सबसे पहले क्या, एक तो मार्केट दोबारा किसी, किसी, किसी ना किसी तरीके से इस ट्रेंड लाइन के पास पहुंचेगा, धड़ाम से नीचे गिर सकता है, number one. Number two, market अगर यहाँ पे अगर छेद करने का मार्केट को अगर मौका मिल गया तो मार्केट ये करेगा जरूर। और ये दो कैंडल चाहिए 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे, यहाँ पे दो ग्रीन कैंडल चाहिए जो इस ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट दे, तब मार्केट में तुरंत बाइंग आ जाएगा। इस बात को भी याद रखिएगा, है छोटी सी चीज लेकिन मार्केट में बड़ा कमाल कर सकता है। अब मैं दोनों ट्रेंड लाइन को यहां से हटा देता हूं और आज के हाई और लो को मार्क कर देता हूं। इससे भी आपको बहुत सारी चीजें समझ में आने लगी। ये आज का लो है। अब आज के लो से आज के हाई का जो आ, फासला है वो तो भाई सबसे पहले वो बहुत बड़ा है, क्योंकि मार्केट आज लगभग 730 तक पहुंचा था। नीचे अगर देखेंगे तो 46,034, ऊपर देखेंगे तो 46,713 29, कुल मिला के 700 पॉइंट्स का मार्केट में बढ़िया सा एक हमने आज रैली भी देखा है, पूरा मोमेंटम पूरा इसको नोट किया है। अब नो ट्रेड जोन कौन सा होगा, याद रखिएगा, नो ट्रेड जोन आपके लिए सबसे अच्छा होगा मार्केट अगर फ्लैट खुलता है इस जगह से, तो इतना जो जगह बाकी है ना, मतलब कहाँ से 46,617 से लेके 46,729, ये आपके लिए नो ट्रेड जोन होगा, क्योंकि मार्केट इस यहाँ पे सेलर्स मौजूद है और क्लोज के पास कौन मौजूद है, यहाँ पे बायर्स मौजूद है। तो यहाँ पे इतना जो जगह है मार्केट यहाँ पे कोजी हो जाएगा या फिर मार्केट यहाँ पे बहुत धीरे धीरे चलेगा, चाहे वो आप कोई भी टाइम फ्रेम पे देख लेंगे मार्केट आपको धीरे नजर आएगा। हाँ, इस लेवल को जैसे मार्केट तोड़ेगा गिरावट बड़ी तेज हो जाएगी। तो याद रखिएगा कि कल, कल अगर मार्केट किसी भी कारण से अगर गैप अप ओपन होता है और जब भी मार्केट आज के क्लोज को ब्रेक डाउन देगा, मार्केट में बहुत सही हमको गिरावट दिखाएगी। यही समय होगा कि आप पुट लेके काम बहुत बढ़िया कर सकते हैं। छोटी सी बात है, लेकिन इसको ध्यान देके ही आप इसको अच्छी तरीके से चीजों को समझ के कर पाएंगे। यहां से कितना दूर हमको आना है, अब हमारे लिए पूरा मैदान खाली है। देखिए ये क्लोज जैसे ही ब्रेक होता है, क्लोज कहाँ पे 46,617 पे, तो पूरा 600 पॉइंट आपको बहुत आसानी, हाँ थोड़ा यहाँ पे इंतजार जरूर करना पड़ेगा क्योंकि मार्केट जैसे ही इस क्लोज को ब्रेकडाउन देगा, तो मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी कहा है कि 46,500 और 46,400 पे यहाँ पे ना कॉल राइटर ज्यादा है ना पुट राइटर, ये दोनों ही कमजोर जगह है। ऊपर से प्रेशर आएगा तो मार्केट नीचे गिरेगा, नीचे से प्रेशर जाएगा, जाएगा तो मार्केट ऊपर की ओर भागेगा। तो कुल मिला के इसको कल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की जरूरत पड़ेगी नहीं आपको। तो मार्केट में बस इतना ध्यान रखिएगा कि मार्केट खुलने के 10 मिनट बाद, 5 मिनट बाद, 1 मिनट बाद मार्केट क्लोज के पास आता है, क्लोज के नीचे काम कब करने लगता है, बस आप उसी हिसाब से काम करिएगा। और आज के हाई के ऊपर जब मार्केट चला, क्योंकि आज का हाई कोई साधारण हाई नहीं है, याद रखिएगा, आज का हाई वो बड़ा ट्रेंड लाइन है, उसके ऊपर मार्केट अगर सस्टेन कर गया तो मार्केट में बहुत बढ़िया रैली हमको दोबारा देखने को मिलेगा। इसलिए कल ज्यादा सतर्क होने की जरूरत और पैसा कल ज्यादा बन सकता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।